Hello friend namaste. तो ये हमारा नाप वाला ब्लाउज है। आज हम बताएंगे इसकी नाप लेकर हमें कैसे अपने कपड़े पर cutting करना है। friend हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ subscribe Kar Lijiye. तो जो हमारा blouse है ये कॉटन का blouse है और हमें जिस कपड़े का बनाना वो भी कपड़ा हमारा कॉटन का ही है। friend एक बात हमेशा याद रखें, अगर आपको कॉटन का blouse बनाना है तो कॉटन का ही नाप लें। ज़्यादातर हमें blouse नाप से ही बनाने पड़ते हैं, तो कॉटन का बनाना है कॉटन का लें, अस्तर वाला बनाना है तो अस्तर वाला ब्लाउज की नाप लें। तो चलिए, ये हमारा 16 इंच की चेस्ट है और ये हमारे ब्लाउज की लंबाई है 11 से हमें 11.5 और 12 रखना है, इससे ज़्यादा नहीं रखनी है। और कमर हमारी हो रही है 13 इंच की। आर्म होल बने बनाए 7 इंच का है। इस तरह से हम लेंगे आर्म होल की नाप। यहाँ से 5 इंच आर्म होल है। और गला हम अपने हिसाब से लेंगे, गला भी हमें बहुत बड़ा नहीं रखना है। और ये आस्तीन की भी नाप लेते हैं। आस्तीन बनी बनाई हमारी 3 इंच की है। तो चलिए ये बना हुआ ब्लाउज को साइड से रखते हैं। अब कपड़े पर cutting करेंगे। कपड़े को हमने बिछा लिया डबल फोल्ड में और आगे का पार्ट पीछे का पार्ट साथ साथ ही cutting करेंगे। हमें तुरपाई करना है पीछे वाले पल्ले पर भी और आगे तो होती है तुरपाई। तो हमने यहाँ पे 12 पे निशान लगा लिया है फुल लंबाई, और ये 15 पे निशान लगा लिया है। इतना 15 पे इसलिए लगाया कि नीचे कपड़े में थोड़ी सी कान है तो हम उसको काट के निकाल देंगे और 15 तक सही रहेगा। वैसे तो हम कपड़े के हिसाब से लेते हैं, गुंजाइश भी कर लेते हैं, मगर हमारा कपड़ा भी सही है तो हमने 15 पे निशान लगा लिया है। फुल लंबाई निकाल ली है ब्लाउज की। ये कपड़े को साइड से रखते हैं और इसमें हम निशान लगाएंगे। तो सबसे पहले लेंगे हम चेस्ट। चेस्ट का निशान है हमारा 8, 8 का डबल करो 16 और 16 का चौथा भाग 32 हो गया। चलिए गले, गला रखा है हमने 2 इंच की चौड़ाई और 2.5 इंच के हमने शोल्डर लिए हैं। गले की गहराई है 5.5 इंच।
यहाँ पे भी हम दो इंच रखेंगे। इसे हम सीधा बॉक्स बनाएंगे, अच्छा सा ढाल ले लेंगे। यहाँ से भी हम साढ़े पाँच इंच रखेंगे क्यों ऊपर भी दबेगा और नीचे आस्तीन ज्वाइन करते हैं तो नीचे भी दबता है। अब यहाँ पे हम निशान लगाएंगे। जो एक इंच पे लगाया वो हमारा आगे का है, डेढ़ इंच पे लगाया वो पीछे का है। जब हम कपड़े पर कटिंग करेंगे तो पीछे वाले के हिसाब से कटिंग करेंगे और आगे का निशान है उसको हम बाद में कटिंग करेंगे। तो चलिए ये मेन निशान हो गए, इनको हम फटाफट कटिंग कर लेते हैं। यहाँ से भी हम कटिंग करेंगे और यहाँ से भी थोड़ा कपड़े को निकाल लेंगे और पीछे वाले पल्ले को निकाल के अलग करते हैं। पीछे का गला हमारा इतना ही रहेगा, बड़ा नहीं रहेगा बिल्कुल भी। और ये हैं आगे के पल्ले। यहाँ से भी थोड़ा सा कपड़ा काटेंगे हम। ये आर्म होल की साइड अगर कपड़ा नहीं काटोगे तो यहाँ से बिल्कुल अच्छा नहीं रहता, बिल्कुल लटका लटका सा रहता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा ढाल देना बहुत ज़रूरी है। चलिए यहाँ से भी अलग कर लेते हैं। ये हो गए हमारे दोनों आगे के पल्ले। तो ये है हमारी ब्लाउज की निचाई और ये नीचे तुरपाई के लिए कपड़ा है। चलिए सबसे पहले डालते हैं टक्स। यहाँ से तीन इंच पे एक निशान लगाया है और यहाँ से साढ़े तीन पे लगाएंगे। ऊंचाई भी हम तीन की ही देंगे। इस तरह से दो इंच का गैप है, ऐसे ही यहाँ पे दो इंच का और यहाँ पर भी दो दो इंच का गैप हो गया हमारा, दो अंगूर दो इंच। और ये चेस्ट है हमारी, देखिए एकदम फिट है, आठ इंच। थोड़ा सा लूजिंग के लिए कपड़ा छोड़ा है। और यहाँ पे कमर साढ़े छः पे निशान लगाएंगे, तेरह की कमर है हमारी, तो इतनी हो गई हमारी कमर। और ये हो गया है हमारा, जितना हमने ऊपर लगाया था चेस्ट का निशान उतना ही नीचे लगाया है। यहाँ से हम सीधा कर लेंगे।
इसे भी इस तरह से तो हमारे टक्स भी पड़ गए हैं बहुत अच्छे से। फ्रेंड, इसकी स्टिचिंग की भी मैं दिखाऊंगी। हमारी video को फुल वॉच करिए और हमारे चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अब निकालेंगे आस्तीन। ये जो कपड़ा हमारा आस्तीन, दोनों आस्तीन को हम साथ साथ कटिंग करेंगे। चार फोल्ड में कपड़ा हो गया है तो सबसे पहले लेते हैं यहाँ से हम लंबाई दो इंच लेना है हमें तुरपाई के लिए, क्यों आधा ऊपर दबेगा और डेढ़ इंच की हम तुरपाई कर देंगे। तो आस्तीन हमने इसमें एक इंच बढ़ा दी है, चार इंच की आस्तीनें कर ली हैं। आस्तीन की लंबाई फुल छः इंच हो गया। छः इंच पे हम नीचे निशान लगा लेंगे। इसे हम सीधा करेंगे। यहाँ से पहले कपड़े को काट लेते हैं। ये है हमारी आस्तीन के लिए। देखिए एकदम सही है कपड़े की चौड़ाई, साढ़े आठ नौ तक का कपड़ा एकदम फिट रहता है आस्तीन के लिए। यहाँ से दो इंच पे लगाएंगे, चार इंच की आस्तीन है तो हम दो इंच पे यहाँ पे निशान लगा लेंगे। यहाँ से छः इंच पे निशान लगाएंगे इस तरह से, क्योंकि थोड़ा बहुत अगर हमारा कम बढ़ पड़ जाता है तो इसलिए हमने मार्जिन के लिए कपड़ा सही ले लिया है और इतना ही लेना चाहिए। कम लेने से दिक्कत हो जाती है, कपड़ा थोड़ा ज़्यादा ही होना चाहिए हमारे लिए, और जो नए लोग हैं उनके लिए तो बिल्कुल ही ज़्यादा होना चाहिए। इस निशान को यहाँ पे मिलाएंगे, इसको इस तरह से अब हम कटिंग कर लेंगे। और आस्तीन की कटिंग तो मैं करती रहती हूँ, इस तरह से हमारी आस्तीन सही आ जाती है। तो ये हो गई है हमारी आस्तीन। तो चलिए इसमें अभी आधा इंच और कपड़े को काटना है हमें। यहाँ से देना है ढाल हमें, यहाँ से इस तरह से इसे भी निकालना है। ये है हमारा आगे का पल्ला, जो आगे के पल्ले होते हैं उसमें हमें ज्वाइंट करना है। आस्तीन की भी कटिंग हो गई फ्रेंड। एक हमें बीच में कट लगाना है जिससे हमें पहचान रहती है। यहाँ से हमारा शोल्डर की साइड होता है वहाँ पे जोड़ना है हमें, इसलिए बीच में निशान लगा लिया है। और ये हमारी पट्टी है, एक हुक वाली है, एक हाई वाली है, बहुत लंबी है। इनको थोड़ा सा काट देंगे, अंदाज से ही काट दिया, एकदम सही रहेगा हमारा। अब हमें रह गई हैं गले के लिए पट्टियाँ निकालना।
और ये जो शोल्डर का कपड़ा निकलता है उसमें से हम गले के लिए पट्टी निकाल लेंगे, क्योंकि गला हमारा बहुत बड़ा नहीं है। चार पट्टी लेंगे, आराम से गले की पट्टी निकल आएंगी। तीन पट्टियाँ इसमें निकल आई हैं और, और एक पट्टी इसमें निकल आएगी। और हमारा थोड़ा सा कपड़ा भी बच गया और हमारे blouse की कटिंग भी हो गई है बहुत अच्छे से। तो देखिए ये हो गई हमारी पट्टी। यह है आगे का पल्ला, ये गले की पट्टी हो गई, ये हुक और हाई की पट्टी हो गई है, ये पीछे का पल्ला हो गया है और ये आस्तीन हो गई। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नई video में। Bye bye.